दोस्तों, Investing Gyan यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग बात करने वाले एक बच्चियों के लिए एक बहुत ही अच्छी योजना जो कि पोस्ट ऑफिस की तरफ से निकाली गई है, उस योजना के बारे में बात करेंगे। ये योजना सिर्फ और सिर्फ आपके बच्चियों के लिए है, आपकी बेटियों के लिए है। तो एक लाइक कर दीजिएगा इस वीडियो को। और आपको बताते हैं योजना का नाम sukanya samriddhi yojana नाम है इसका। इसकी मुख्य विशेषताएं क्या है, कैसे कैसे आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, कितना रिटर्न मिलेगा, सब कुछ आपको इस वीडियो में जानकारी मिलने वाली। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और बेल आइकन भी दबा दीजिएगा। सबसे पहले बात करें, सबसे पहला क्वेश्चन, कितना जमा करना पड़ता है। देखिए, ये आप पे डिपेंड करता है कि आप कितना जमा कर सकते हैं। इसमें सिर्फ ढाई सौ रुपये में आपका अकाउंट खुल जाएगा। उसके बाद हर साल कम से कम आप ढाई सौ रुपया जमा कीजिए, अधिकतम आप डेढ़ लाख तक कर सकते हैं। और सबसे अच्छी चीज इसमें यह है कि आपकी सुविधा के अनुसार आप कितनी बार भी इसमें पैसे जमा कर सकते हैं। आप ढाई ढाई सौ करके आप दस बार कर दीजिए या जो भी आपको करना है, महीने में कितनी बार भी कीजिए, लेकिन सालाना जो टोटल अमाउंट होगा वो डेढ़ लाख से ज्यादा नहीं होना चाहिए। इसके बाद बात करें ब्याज दर की, तो बहुत अच्छा इंटरेस्ट रेट इस पे मिल रहा है, सेवन पॉइंट सिक्स का सालाना ब्याज आपको मिलेगा। और एक अप्रैल दो हज़ार बीस से इसमें इसके ब्याज दर में कोई भी परिवर्तन नहीं किया गया है, तो ये बहुत अच्छी चीज है इसमें। इसके बाद बात करें जो सबसे पहले आपको दिखा होगा कि सौ रुपये जमा करके कैसे हम नौ लाख, दस लाख, ये पंद्रह लाख रिटर्न पा सकते हैं, तो वो चीज आपको बताता हूं। इस योजना का एक रूल है कि आपको इक्कीस साल का मैच्योरिटी पीरियड होता है। सपोज कीजिए आपने आज यानी दो हज़ार तेईस में ये योजना में आपने रजिस्टर्ड किया, आपने दो हज़ार तेईस से स्टार्ट कर दिया, तो दो हज़ार तेईस में इक्कीस जुड़ेगा आपके, दो हज़ार चौवालीस में आपका मैच्योरिटी हो जाएगा। और टोटल क्या करना है आपको, सौ रुपए का इन्वेस्टमेंट आपके दिमाग में लेके चलना है डेली का। डेली का अगर सौ रुपए महीने के तीस दिन तो आपके तीन हजार हो गए, और तीन हजार और ईयरली की बात करें तो छत्तीस हजार। इस इन्वेस्टमेंट को अगर आप हर साल करते जाते हैं या हर मंथ करते जाते हैं तीन हजार के तौर पे या डेली सौ रुपए के तौर पे, तो आपका टोटल इन्वेस्टमेंट हो जाएगा पांच लाख चालीस हजार का, ठीक है। और इंटरेस्ट सेवन पॉइंट सिक्स के अकॉर्डिंग हम लोग अगर कैलकुलेट करें तो नौ लाख सतासी हजार छह सौ सैंतीस रुपये आपको इंटरेस्ट के तौर पर मिलेगा। मैच्योरिटी के टाइम आपको पंद्रह लाख सत्ताईस हजार छह सौ सैंतीस रुपये आपको मिलने जा रहा है। आपने जमा किया पांच लाख चालीस और आपको मिलेगा पंद्रह लाख सत्ताईस हजार छह सौ सैंतीस। ये आपके किस किस काम आ सकता है? आपके बेटी के विवाह के लिए काम आ सकता है, हायर एजुकेशन के लिए काम आ सकता है, क्योंकि अगर आपकी बेटी की एज अभी जन्म ही हुआ है, एक साल की है, तो आप इक्कीस साल में उसको पैसे की जरूरत पड़ेगी, चाहे वो हायर एजुकेशन के लिए हो या उसकी शादी के लिए, तो आपके लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन हो सकता है। अब चलिए और भी रूल के बारे में, इतना अमाउंट तो मैंने आपको दिखा दिया, अब रूल के ऊपर चलते हैं।
कब पैसा वापस मिलता है? देखिए, सुकन्या योजना का खाता जो है इक्कीस साल तक चलता है, मैंने आपको पहले ही बता दिया, लेकिन पैसा जमा करने की छूट शुरू के पंद्रह साल तक है, यानी कि आपको स्टार्टिंग के पंद्रह साल में ही पैसे जमा करने, पंद्रह से इक्कीस साल में आपको पैसा जमा करने नहीं दिया जाएगा। इक्कीस साल के बाद पूरी जमा और ब्याज को जोड़कर टोटल रकम आपकी बेटी को मिल जाता है, आपको नहीं मिलेगा, आपकी बेटी को मिलेगा, क्योंकि लड़की की शादी के समय भी अकाउंट को बंद करके पूरा पैसा निकाला जा सकता है और ये अकाउंट जो होता है बेटी के नाम से होता है। कौन खुलवा सकता है अकाउंट? कोई भी माता पिता जिसकी 10 साल से छोटी बेटी के लिए sukanya samriddhi yojana का खाता खुलवा सकते हैं। कानूनी रूप से अगर आप गोद लेते हैं, गोद लेने वाले अभिभावक हैं, एक लीगल गार्जियन है, भी ये अकाउंट आप खुलवा सकते हैं। एक माता पिता के अगर दो लड़कियां हैं, दो लड़कियों के लिए अकाउंट खुलवाया जा सकता है, लेकिन दूसरी संतान जुड़वा हो जाती है तो आप तीसरी बच्ची के लिए भी ये खुलवा सकते हैं। संयुक्त खाता नहीं, ज्वाइंट अकाउंट नहीं खोल सकते, जैसे कि बच्चे के माता और बच्ची का ज्वाइंट अकाउंट नहीं, पिता के साथ ज्वाइंट अकाउंट, बच्ची के नाम से ये अकाउंट खुलेगा और लड़की के नाम का दूसरा अकाउंट भी नहीं खुलना चाहिए। बीच में अकाउंट बंद कर सकते हैं क्या? कुछ विशेष परिस्थिति में अकाउंट बीच में बंद कराने की सुविधा होती है, जैसे कि खाता धारक लड़की की, यानी कि डॉक्टर की, ऐसा भगवान न करे ऐसा हो, लेकिन ऐसी स्थिति अगर होती है तो आपका अकाउंट बंद कर दिया जाएगा। खाता धारक लड़की को गंभीर बीमारी होने पर और खाता धारक लड़की का अभिभावक की मौत होने पर, तीन कंडीशन है जिसपे खाता बंद हो जाएगा। अब बात करें छूट की, तो sukanya samriddhi yojana में जमा पैसों पर सरकार सेक्शन 80C के तहत टैक्स छूट देती है। इस नियम के अनुसार सेक्शन 80C के तहत आने वाले सभी निवेशों और खर्चों पर हर साल डेढ़ लाख तक की रकम पर टैक्स छूट ली जा सकती है। सुकन्या अकाउंट की ब्याज और मैच्योरिटी पर भी पूरी टैक्स छूट है, यानी ये टैक्स फ्री है, आपको इनकम टैक्स के तहत आपको कोई भी टैक्स देने की जरूरत नहीं है। अब कुछ ध्यान देने वाली बात, sukanya samriddhi account का खाता विस्तार नहीं किया जा सकता। मैच्योरिटी के बाद इसका पूरा पैसा आपकी बेटी को मिल जाएगा। बेटी को इसलिए मिलता है क्योंकि 18 साल की उम्र पूरी होने पर अकाउंट उसी के नाम से हो जाएगा, क्योंकि 18 साल जैसे ही होगा तो वो एडल्ट में आ जाएगी, बालिग हो जाएगी, तो अकाउंट उनके नाम से हो जाएगा। तब उसके नए सिरे से केवाईसी डॉक्यूमेंट्स, फोटो पहचान पत्र, पता प्रमाण पत्र, ये सब लगा के आप खाता उनके नाम से कर दिया जाएगा। और अमाउंट जो है इक्कीस साल पे, अठारह साल पे तो आपको ये केवाईसी मांग लिया जाएगा और इक्कीस साल जैसे होगा आपको पैसे उसके अकाउंट में ट्रांसफर कर दिए जाएंगे या उनको पैसे मिल जाएंगे। तो ये थी पूरी सुकन्या योजना की, sukanya samriddhi yojana जो पोस्ट ऑफिस की तरफ से, उसकी पूरी डिटेल। आशा करते हैं सब कुछ समझ में आया होगा। फिर भी कोई डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स खुला हुआ, वहां जाकर आप कमेंट कीजिए। हमारी टीम पूरी कोशिश करेगी आपको सही सलाह देने की, सारे क्वेश्चन का सॉल्यूशन देने की। तो चलिए मिलते हैं इसी तरीके की लेटेस्ट योजनाओं के साथ अगले वीडियो में।